पटना इन्वर्सिटी जिसकी आज बहुत जरजर अवस्था हो चुकी है या जिसकी आज बहुत देहनी अवस्था है एक जमाने में देश के चंद सबसे अच्छे इन्वर्सिटी में से इसकी अपनी एक शान थी कि इसकी मान्यता थी पटना इन्वर्सिटी का अब आज ये हालत हो गई है तो पैरामीटर्स की कमी जरूर हो सकती है किंद्रिय विद्याले का दर्जा लोग उमीच कर रहे थे कि हमारे माननिय प्रधान मंत्री इसकी घोशना करेंगे और हमारे बिहार के चहेते मुख मंत्री म मुख्या हमारे नितीश कुमार जी ने इसकी मांग भी रखी थी और जो हम समों को लगा कि अगर मान लो केंद्रिय विश्विद्याले का दर्जा ना भी मिला तो ये जरूर कहा जाएगा कि हम इसके पैरामीटर्स को ठीक करते हैं जिन जिन अस्तंब पे जिन दिन माप आपको मजबूत करेंगे और दर्जा दिलाने के कम समय अवश्य कोशिश करेंगे अवश्य मिलना चाहिए लेकिन ज़रूरी है उसके पहले कुछ माप दंड होते हैं उन पेमानों को ठीक करना नितानता अवश्य के जैसे की शिक्षकों की कमी बहुत कमी जैसे की टीचर्स और शिक्षकों का, टीचर्स और स्टूडेंट्स का, छात्रों का, जो रेश्यो होना चाहिए, वो रेश्यो ठीक होना चाहिए, किसी किसी डिपार्टमेंट में जितने पद खाली हैं, उसके बले आधे से भी कम शिक्षक हैं, हिंदी में तो सुना एक शिक्षक हैं, साइंस होता है ल Nature in उनिबस्टिन ने देश में एक सेयं हमारे माने ने प्रधान मंत्रि में ने कहा सही कहा था देश के एक सेयं विद्वानों को यहां का सोभाग मिला है又 पटर्थ से चाहई भारत के ग्रीष स चीव हों कि एक वन मंतरी नहीं किया गया उसके लिए मुझे कोई खेद नहीं है खुसा नहीं है लेकि अफसोस जरूर है कि बुला आते तो अच्छा होता आपकी थोड़ा शुभा बढ़ती बना कई लोग यह भी कह रहा है कि शताब्दी समारो किसलिए मनाया गया भई इतना खर्चा किया तुती गान करते रहे यहां खुशामदीद लोग बहुत सारे बैठे वे थे खुशामत की बाते रहे अरे बताना चाहिए कि यहां कि तकलीफ क्या है यहां कि दर्द क्या है यहां कि लोगों क्या पिक्षाए क्या है यहां कि छात्रों का सपना क्या है यहां कि लोग चाते क यहां के शातर हमारे घर के बच्चे उनकों भाग भाग के अगर सामर्त है उनके तो दिल नी जाना पढ़ता है चन्न ही जाना पढ़ता है बैंगलोर जाना पढ़ता है नाकूर जानो मान ने मांग भी की थी वो अच्छी मांग रखी थी उन्हें लेकिन वो तो हुआ नहीं है वो हुआ कि पांसो विश्विद्याले में दुनिया के सो में से भी भारत वर्ष के किसी विश्विद्याले का नाम नहीं है तो फिर अगर नाम नहीं है तो हम लोग क्या करें इस मामल और दस विश्वधारे होंगे प्राइवेट अब दस प्राइवेट होंगे तो लोग को तो हरता कि आप छूट देही रहे हैं उसके वाद उनको पांक पांसो क्रोड रुपे और मिलेंगे कहीं लोगे सवाल उठाते हैं बहराल पत्ना इन्वर्सिटी जिसका शताब्दी समार वो मिलाएं जा रहा वहाँ पर जो लोग आते हैं हाँ कि अगर वाइस चांसलर चाह बाकी लोग होते हैं जादातर लोग तो कौलिफिकेशन के अधार पर आते नहीं है जादातर लोग आते हैं जुगार के अधार पर उनके किसी से सोर्स जो को बोलते हैं बिहार में सोर्स लग गया, तो हो गया, टीचर भी बन गया, प्रिंस्पल भी बन गया, कई बार, और वाइस चांसलर भी, इन सब बातों को इनकी जानकारी देनी चाहिए थी, इसका दर्थ समझना चाहिए, जब तक कारण का आप पता नहीं लगाएंगे, तब तक निवारन नहीं हो सकता, नि कह रहा था, मुझे कोई फ्यक्तिकत नहीं है, मैं पटना इनुस्री का बहुत चहता, बहुत मानता हूँ, मैं बहुत कमजोरी है, बिहार मेरी मजबूती है, बिहार में सब अपने परिवार के लोग है, खास का पटना इनुस्रीटी के, तो सारे बच्चे, लड़के, करते हैं, मेरे कल में कंप्रिवर्सी हुई है, इसमें जिएस्टी और नोटबंदी बात की कि बीजेपी ने डिमांड के तो साहित में, या हासरस में कोई रंग इमान करता है, तो डिमोकरश्टी में, लोक तांत्रिक सेटप में, सब को एक दूसरे से, अनेकता में एकता का ख्याल रखते हुए, सब को एक दूसरे से डिफर करने का अधिकार है, अब वहां अगर डिफरंस हा रही है, कोई ऐसी बाते आरे हैं इस फिल्म में, और वो भी सेंसर बोर्ट से पारित होने के बात, तो मैं समझता हूँ, यह उचित नहीं है, इस बात को यहीं खत्म करना चाहिए, नहीं बढ़ाना चाहिए, कोई GST से सहमत है, कोई GST से नहीं सहमत है, कोई आपके नोट बंदी से सहमत है, बहुत सारे लोग नोट बंदी से सहमत नहीं है, इसका मतलब कते यह नहीं हुआ, यहं सहमत नहीं है, वह वह हमारी देश का हमारी परिवार, परिवार का हमारी समाझ का है, वह भी देश की चिम्ता करता और अपनी राय रखता है एस पर ज़्यादा कटाक्ष 80 का टिकी नहीं होने चाहिए दानेवाद यह है ना यह इद में FRK तक हैं यह कर दिन भी यह ने कर देआ जा राजी कर दो कि 7 है